नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित देवांगन आज आपके लिए प्रेजेंट करने जा रहा हूँ Supertrend Indicator, जो एक बहुत पावरफुल Technical Indicator है और इसको आप बहुत सरलता से यूज़ कर सकते हैं। बहुत सिंपल Indicator है, बट साथ-साथ उसको कैसे यूज़ करना है, कैसे Indicator तो एक बात हुई, उसको कैसे फिल्टर करना है, कस्टम स्क्रीनर में हमारे TopStockResearch में उसमें क्या-क्या वेरिएशंस, क्या-क्या ऑप्शंस यूज़ कर सकते हैं, वो आपको डिटेल्स बताएंगे, starting with very basic concepts. So Supertrend indicator क्या है? Supertrend Indicator एक ओवरलेज है जो एटीआर के बेसिस पे, एटीआर मतलब एवरेज ट्रू रेंज, जो वोलेटिलिटी के बेस पे होता है, तो उसको वोलेटिलिटी Indicator भी बोल सकते हैं। uh, ये प्राइस के साथ साथ प्लॉट होता है, जैसे कि मूविंग एवरेज होता है, आपका पैराबोलिक सार होता है, बॉलिंजर बैंड होता है, ऐसे ये प्राइस के साथ भी प्लॉट होता है। जैसे कि और ये Indicator का जो सबसे ईजी चीज़ है, जैसे कि आपका मूविंग एवरेज होता है या बॉलिंजर बैंड होता है, बहुत ही ईजी तरीके से आपको बाई और सेल सिग्नल क्रिएट करता है और ये बाई और सेल सिग्नल आपके लिए जनरेट करता है। अ, जैसे कि नाम बोल कहता है कि Supertrend, तो ये एक स्टॉक का ट्रेंड भी इंडिकेट करता है, राइट। अ, फिर इसके दो कलर्स होते हैं Indicator के, जैसे कि आप मूविंग एवरेज देखेंगे तो एक ही कलर होता है, इसमें दो कलर होते हैं, रेड और ग्रीन। अ, जब वो रेड होता है मतलब वो डाउन ट्रेंड है, जब वो ग्रीन होता है इसका मतलब है अप ट्रेंड है, राइट। अब एक सिंपल सा एग्जांपल देखते हैं Supertrend Indicator का। ये एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल है। इस एग्जांपल में जैसे कि मैंने बताया कि ये प्राइस के साथ प्लॉट होता है और इसका कलर रेड और ग्रीन होता है। तो जैसे यहाँ पे कलर अगर इसका रेड है तो ये डाउन ट्रेंड है, यहाँ पे कलर ग्रीन है तो इसका अप ट्रेंड है, राइट। और जैसे कि बताया था कि बहुत पहले पिछले एग्जांपल से मैं बताया था कि ये बाई और सेल सिग्नल जनरेट करता है, तो ये जैसे कि ये एग्जांपल में देख रहे हैं हम लोग, यहाँ पे ये जनरेट किया है सेल सिग्नल और यहाँ पे बाई किया है। और जैसे कि बाकी सारे इंडिकेटर्स होते हैं, कभी-कभी ये फॉल्स सिग्नल भी जनरेट करता है। तो इसीलिए सेशंस का कॉन्सेप्ट अटेंड करना ज़रूरी है और उसको कैसे फिल्टर करना है और अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कैसे जनरेट करना है वो भी जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए यहाँ स्पेसिफिकली आपके लिए एक फॉल्स सिग्नल का भी एग्जाम्पल लिया हुआ है, राइट। सो Supertrend क्या है, आप इसको बहुत सरलता से लेंगे तो ब्रेकआउट ब्रेकडाउन जो कहता है कि बाय और सेल सिग्नल, और क्या होते हैं बाय और सेल सिग्नल, जो ब्रेकआउट ब्रेकडाउन जो बताता है, बॉलिंजर बैंड बताता है, पैराबोलिक सार बताता है, मूविंग एवरेजेस बताता है, ट्रेंड लाइन बताता है, लाइन ब्रेक होती है तो बाय और सेल सिग्नल, चैनल, रेक्टेंगल और बहुत सारे चार्ट पैटर्न होते हैं। मगर आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Supertrend, तो हमारा फोकस आज की डेट में उसमें रहेगा Supertrend पे। सो Supertrend किसने डेवलप किया था, थोड़ा सा क्रेडिट ऑलिवर सेवन को भी देना चाहिए, उन्होंने बनाया Indicator जिसको पूरी दुनिया आज यूज़ कर रही है। सारे टेक्निकल एनालिस्ट बहुत इसको इंपॉर्टेंस देते हैं इस Indicator को। इसका फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला इसका है, मैं फॉर्मूला में ज़्यादा जाऊंगा नहीं क्योंकि यहाँ पे प्री कैलकुलेटेड रहता है, वैल्यूज़ भी रहती हैं चार्ट्स में और आपको स्क्रीनिंग में मिल जाएगी। तो बस आपकी जानकारी के लिए ये बताया है, जैसे एटीआर बताया था, एटीआर के बेसिस पे ये होता है।
तीसरा, इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स होती है। इनिशियल स्टेज में आप तो जानने की ज़रूरत नहीं है, जो भी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल और सबसे ज़्यादा यूज़फुल सेटिंग होती है, मगर आपको फिर भी जानना है और सेटिंग्स के साथ प्ले करना है तो वो भी आपको बताएंगे आपको, राइट। Supertrend के यूज़ केस, सबसे पहले जैसे कि बताया ट्रेंड इंडिकेटर है तो आइडेंटिफाई ट्रेंड करता है, ट्रेंड कहाँ जा रहा है वो आइडेंटिफाई करता है, जनरेट बाय और सेल सिग्नल करता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस बताता है, जो जैसे कि मूविंग एवरेज भी बताते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, वैसे ये भी सपोर्ट रेजिस्टेंस बताता है। आपका स्टॉप लॉस आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है ये। मल्टीपल टाइम फ्रेम पे इसको यूज़ कर सकते हैं और किसी भी एसेट क्लास में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही वर्सेटाइल और बहुत ही उपयोगी इंडिकेटर है ये, राइट। इसकी कुछ स्ट्रैटेजीज, बिल्ट इन स्ट्रैटेजीज है हमारे पास। सबसे पहले है cross above cross below. So हम एक बार कस्टम स्क्रीनर में जाते हैं TopStockResearch के। आ, अगर आप फैमिलियर हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है फैमिलियर तो आप लेफ्ट हैंड साइड पे जाएंगे, कस्टम स्क्रीनर, यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर आप कस्टम स्क्रीनर और TSR में अगर फैमिलियर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि एक बार प्लेटफॉर्म समझ लीजिए, उसके बाद इंडिकेटर समझने में ईजी होगा। कस्टम स्क्रीनर का एक वीडियो यहाँ पे है, इंग्लिश हिंदी दोनों में है, और उसी प्रकार यहाँ पे पूरा प्रोडक्ट का ओवरव्यू इंग्लिश और हिंदी में है। तो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि एक पहले प्रोडक्ट ओवरव्यू देख लीजिए, फिर कस्टम स्क्रीनर देखिए, फिर आपको ये समझने में ईजी होगा। तो हम स्ट्रेट अवे जाते हैं कस्टम इंडिकेटर में। कस्टम इंडिकेटर यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट फिल्टर्स हैं। कभी-कभी आपको डिफ़िकल्टी आती है कि वो इंडिकेटर कहाँ है, तो हालांकि हमने बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज़ किया है, प्राइस, वॉल्यूम, हाई, लोज, यहाँ पे Technical Indicator है, बट अगर आपको फास्ट जाना है तो यहाँ पे सीधा सुपर टाइप कर सकते हैं, Supertrend, और यहाँ पे Supertrend का इंडिकेटर आएगा। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर सिनेरियो में हमें चाहिए कि बाई सिग्नल चाहिए हमें, तो जब भी Supertrend cross, price cross होता है Supertrend के ऊपर तो ये बाई सिग्नल जनरेट करता है, राइट। तो आज हम देखते हैं हमारे स्टॉक्स में कुछ आता है कि नहीं। तो हमारे पास कुछ स्टॉक्स ऐसे आ रहे हैं जो आज प्राइस Supertrend को क्रॉस किया है, ये बाई सिग्नल होता है, राइट। अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे कुछ वॉलेटिलिटी है, और हमारा एक चीज़ बहुत देख, अच्छे से देखेंगे आप, जनरली जो सेशंस होते हैं, बुक्स होते हैं, वो आपको ऐसे examples बताते हैं जो बहुत ही टेक्स्ट बुक स्टाइल है और हमेशा प्रॉफिट देता है। बट हमारी ये कोशिश रहती है कि आपको वो चीज़ बताएं जो रियल वर्ल्ड में। अभी देखिए मार्केट वॉलेटाइल है बहुत, तो इस Supertrend में काफ़ी क्रिस क्रॉस हो रहा है, राइट। आपको बाकी में भी देखेंगे तो काफ़ी क्रिस क्रॉस हो रहा होगा बिकॉज बहुत हाई वॉलेटिलिटी है। मगर ये एग्जाम्पल देखिए आप, ये एग्जाम्पल में रेड सिग्नल चालू हुआ, उसके बाद सिग्नल डाउन हुआ, फिर यहाँ पे वापस Cross Above हो रहा है। तो ये जैसे ये Cross Above होता है और बहुत वॉलेटाइल सिनेरियो नहीं है, तो यहाँ पे ये आपका बाई सिग्नल जनरेट होता है। उसी प्रकार इन्फोसिस का देखेंगे तो ये डाउन ट्रेंड चल रहा था, मार्केट नीचे गया, यहाँ पे आपका सेल सिग्नल आया, उसके बाद मार्केट नीचे जा रहा है और आज जाके ये बाई सिग्नल आया। तो बहुत ईजी है इसे करना, क्योंकि जैसे ही ये क्रॉस होता है इस लेवल पे तो बाई सिग्नल जनरेट होता है और ये नीचे आता है तो सेल सिग्नल जनरेट होता है, राइट, सिंपल।
सो, जैसे हमने अभी बाय का देखा, उसी प्रकार अगर क्रॉस Below देखेंगे आप, यहाँ पे क्रॉस Below देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा, आज एक भी नहीं है स्टॉक क्रॉस Below, शायद मार्केट ज़्यादा वोलेटाइल है। इसको दूसरे टिक्स पे देखते हैं, शायद एक घंटे के टिक में कुछ बेटर आएगा, इसमें भी नहीं आ रहा है आपका, शायद थर्टी मिनट्स के टिक में इसमें भी नहीं आ रहा है। तो आज के सिचुएशन, मार्केट सिचुएशन आप जानते ही हैं, काफ़ी वोलेटाइल था पिछले तीन चार दिन में, तो इंडिकेटर्स के हर सिचुएशन में आने की संभावना थोड़ी कम होती है, बट आपको मिल जाएंगे इसमें। शायद आ, हम इसको पंद्रह मिनट के टिक में देखते हैं अगर, तो शायद कुछ मिलेगा। ये पंद्रह मिनट के टिक में ये आपका सेल सिग्नल दिया, ये ऊपर गया था यहाँ पे, फिर नीचे आया और यहाँ पे अभी सेल सिग्नल दिया, अब नीचे जाने के चांस है। यहाँ पे क्रॉस किया था, फिर अप ट्रेंड और ये डाउन ट्रेंड, राइट। सबसे अच्छा टिक जो होता है इसका डेली टिक होता है, मगर आप इसको इंट्राडे और वीकली, इंट्राडे और वीकली और लॉन्ग टर्म में भी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं इस Indicator को। तो हमने देखा अभी जो एग्जाम्पल देखा था cross above cross below, next है Trending Up और ट्रेंडिंग डाउन। जैसे कि हमारे बाकी इंडिकेटर्स हैं, यहाँ पे भी एक ऑप्शन है हमारे पास Trending Up. सपोज आपको कोई चाहिए Supertrend लगातार ऊपर जा रहा है पिछले पाँच दिन से, हम पंद्रह मिनट का इंटरवल लिए, तो यहाँ पे देखेंगे तो ये कुछ एग्जाम्पल्स आएंगे जिसमें Supertrend लगातार ऊपर जा रहा है, राइट। यहाँ पे लगातार Supertrend ऊपर जा रहा है, इसका मतलब क्या है, Supertrend ऊपर जा रहा है तो ट्रेंड भी आपका प्राइस भी काफ़ी ऊपर जा रहा है, तो ये भी काफ़ी यूजफुल चीज़ होती है। या तो आपका प्राइमरी Indicator हो सकता है Supertrend, या आपका सेकेंडरी Indicator हो सकता है। तो सेकेंडरी Indicator में भी अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। आप यहाँ देखेंगे तो ये भी लगातार ऊपर जा रहा है Supertrend, तो ये आपका देखिए प्राइस, हालांकि यहाँ पे आपका सिग्नल दिया था उसके बाद लगातार ऊपर जा रहा है, बट आपके कंफर्मेशन के लिए आपका देखिए Supertrend लगातार ऊपर जा रहा है यहाँ पे, तो भी एक यूजफुल चीज़ होती है। तो Supertrend कैसे ट्रेंड कर रहा है। लाइकवाइज आपको Supertrend नीचे जा रहा है, ऐसे भी कुछ स्टॉक होंगे शायद। मार्केट का सिचुएशन थोड़ा सा एक्सट्रीम चल रहा है, शायद कुछ स्टॉक्स निकलेंगे, या कुछ स्टॉक्स आ गए हमारे पास बैंक ऑफ इंडिया जैसे, तो इसका Supertrend लगातार नीचे जा रहा है अभी यहाँ पे, राइट। Supertrend लगातार नीचे जा रहा है तो इसके नीचे जाने के चांसेस हैं, राइट। इसका Supertrend लगातार नीचे जा रहा है, सो उससे आप यहाँ पे ये यूज़ कर सकते हैं। थर्ड है, जैसे कि आपको बताया था कि प्राइस इसमें ओके, एक एक और इसका यूसेज है। वापस हम आ, यहाँ पे जाते हैं, price above super trend, right. Let's say इसमें देखते हैं, हम डेली टिक पे देखते हैं, प्राइस अबव Supertrend मतलब अभी ये ट्रेंड ऊपर की ओर जा रहा है, राइट। तो मतलब अभी ट्रेंड बुलिश है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कुछ स्टॉक्स आपका देखिए ये यहाँ से गया, मार्केट वोलेटाइल है तो भी ये लेवल ब्रीच नहीं किया, ट्रेंड अभी तक बुलिश इंटैक्ट है। यहाँ पे देखेंगे तो ये गया था ऊपर, यहाँ पे क्रॉस किया था, उसके बाद मार्केट ट्रेंड इंटैक्ट है, मतलब प्राइस अगर Supertrend के ऊपर है तो वो आपका ट्रेंड बुलिश है, प्राइस नीचे है तो ट्रेंड बेयरिश है। ओके, एक एग्जाम्पल और जो काफ़ी यूजफुल होता है यहाँ पे जो देखेंगे हम, taking support and flat bullish and flat bearish line, right. So कुछ यूजर्स इसको यूज़ करते हैं फ्लैट Flat Bullish लाइन, जिसमें कि Supertrend की लाइन फ्लैटिश हो जाती है, राइट। तो उसको देख के आपका जो यूसेज है, यहाँ पे देखेंगे तो इतने समय से ये फ्लैट है, इसका मतलब ये जनरली कंसोलिडेशन मोड के आसपास होता है। फ्लैट अगर Supertrend लंबा चल रहा है तो कंसोलिडेशन मोड के आसपास होता है। जैसे देखेंगे 361 का, इसका भी कंसोलिडेशन एरिया में। तो सेम Indicator आप इसको मल्टीपल डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इंडिविजुअल प्राइस अगर ऊपर है लगा तो बुलिश ट्रेंड है, क्रॉस कर रहा है तो नया सिग्नल आया, फ्लैटिश लाइन है तो कंसोलिडेशन हो रहा है, Trending Up है तो प्राइस का मूवमेंट स्ट्रॉन्ग जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे अगर डेली टिक पे हमने देखा नहीं था पिछले बार Trending Up, शायद कुछ स्टॉक्स मिलेंगे, चांसेस थोड़े लो हैं क्योंकि मार्केट सिचुएशन के हिसाब से अभी इलेक्शन रिजल्ट आया है तो थोड़ा सा वोलेटिलिटी है और जैसे एक्सपेक्टेड था रिजल्ट्स नहीं आ रहे हैं, राइट। नेक्स्ट है Taking Support And Resistance. तो जैसे आप ट्रेंड लाइन यूज़ करते हैं, क्रॉस करता है ट्रेंड लाइन तो आपका बुलिश सिग्नल आता है, फिर वापस आकर रीटेस्ट करता है तो एक आपका अच्छा कंफर्मेशन आता है और अच्छी स्ट्रेंथ होती है। लाइकवाइज आप Supertrend को भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन है, यहाँ पे एक ऑप्शन है टेकन सपोर्ट। तो यहाँ पे आप जाके देखेंगे तो यहाँ पे आपको ये सारे स्टॉक्स हैं जो Supertrend अभी बुलिश है और सपोर्ट लेके गया है। जैसे कि यहाँ पे स्टॉक देखेंगे तो ये बुलिश है, लाइन के ऊपर है, नीचे आया और यहाँ पे सपोर्ट लेके जा रहा है। दूसरा स्टॉक आवास, आप देखेंगे ये सपोर्ट लेके जा रहा है। तो यदि सपोर्ट लेता है तो आपका कॉन्फिडेंस और बेटर आना चाहिए। तो ये पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे आपको लेना है, राइट। ये, ये यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है तो ये लेना है। अब आप बोलेंगे ये गैप थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, तो ये गैप के लिए आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। जैसे बाकी सारे इंडिकेटर्स में वैसे भी गैप, वैसे गैप यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे कि यहाँ पे हमने वन परसेंट दिया, अगर सपोज इसको पॉइंट फाइव परसेंट देंगे गैप तो आपको थोड़ा और अच्छे मिलेंगे। थर्टी रिकॉर्ड्स की जगह आपको शायद थोड़े कम रिकॉर्ड्स मिलेंगे। ओके, पॉइंट आई थिंक ये इंटीजर है, राइट, वन परसेंट या आप इसको टू परसेंट करते हैं तो आपको यहाँ पे यहाँ पे और ज़्यादा स्टॉक्स मिलेंगे, थर्टी की जगह फिफ्टी, क्योंकि हमारा जो क्राइटेरिया था वो टू परसेंट तक का भी कोई मिलता तो उसको कंसिडर करता है वो, राइट। तो कोई किसी स्टॉक में आपको थोड़ा और ऊपर से जा रहा है तो परसेंटेज का ज़्यादा इंपॉर्टेंस कहाँ आता है? परसेंटेज का इंपॉर्टेंस आता है अगर आप छोटे टिक पे काम कर रहे हैं, जैसे कि पंद्रह मिनट, आधा घंटा, तो आप उसके हिसाब से परसेंटेज ऑल्टर कर सकते हैं। सपोज आप वीकली पे काम कर रहे हैं, यहाँ पे वीकली टिक पे काम कर रहे हैं, तो परसेंटेज को आप थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे आप तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से आ रहा है यहाँ पे स्टॉक। तो आप इसको डेली वीकली यहाँ पे देखिए दो बार सपोर्ट दिया, और अगर आप Supertrend हटा भी देते हैं तो यहाँ पे डबल बॉटम टाइप का आपको दिख रहा है, यहाँ पे सिचुएशन बनी हुई, राइट। सो काफ़ी सारे इंडिकेटर प्राइस एक्शन लगभग एक दूसरे को रेप्लिकेट करते हैं, कुछ पहले आते हैं कुछ बाद में आते हैं, राइट। यहाँ पे एक और एग्जांपल, यहाँ पे सपोर्ट दिया और ये आगे गया, राइट। Uh, साथ में जैसे ये बहुत पहले uh, आपका सपोर्ट दिया, बहुत पहले क्रॉसओवर हुआ है, आप एक और ऐड कर सकते हैं क्रॉसओवर विद इन। तो जैसे इस पर्टिकुलर एग्जांपल में जो अभी हमने देखा था, ये आपका सपोर्ट काफ़ी पहले गया था। अगर आपको सपोर्ट uh, अब ऐसा ऐसा स्टॉक्स चाहिए जो रिसेंटली क्रॉसओवर हुआ और सपोर्ट आया, तो यहाँ पे एक ऑप्शन और है कि cross over within certain period, right. यहाँ पे cross over, cross above within certain period. तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं, uh, शायद ज़्यादा स्टॉक्स नहीं आएंगे विद इन लास्ट फाइव टिक्स, क्योंकि डेली टिक में जैसे मैंने बताया इस मार्केट में फिर भी आए कुछ cross over in recent ticks, right. तो ये आपका लेटेस्ट टिक का क्रॉसओवर, कई बार ऐसा होता है कि आपको चाहिए कि एक दिन दो दिन पहले या एक घंटे दो घंटे पहले या एक वीक दो वीक पहले हो क्रॉसओवर, तो वैसे भी आपके पास यहाँ पे फिल्टर हो सकते हैं। यहाँ पे ये कुछ दिन पहले, लास्ट पाँच दिन के पहले अंदर ये क्रॉसओवर हुआ है ये, राइट। तो उसके हिसाब से आप इसको वैसे भी कर सकते हैं। तो जितनी भी हमारे पास इंफॉर्मेशन थी Supertrend के बारे में, उसका जनरली हमने एक Indicator बनाने की कोशिश की। यहाँ पे सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं, आ, सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं, आ, जो above Supertrend price, crossing above, crossing above in last एक टिक, दो टिक, तीन टिक, या फिर विद इन सर्टन रेंज। कभी कभी ऐसा चाहिए कि आपका क्रॉस जैसे अबव है आपका Supertrend, Supertrend आपका अबव है और साथ में एक फिल्टर और चाहिए कि आपको बहुत पास चाहिए उसके, तो यहाँ पे विद इन कर सकते हैं। विद इन लेट से आप डालते हैं विद इन वन परसेंट, तो यहाँ पे दो कंडीशन ऐड कर रहे हैं, प्राइस अबव Supertrend है और अभी वो बहुत पास है उसके, राइट। तो इसमें अभी एक भी स्टॉक नहीं आया इस एग्जांपल में, वीकली में शायद डेली में कुछ आ जाएंगे, डेली पे भी नहीं है, एक घंटे पे, एक घंटे में हमारे पास दो आया, जैसे क्रिसल आया यहाँ पे, क्रिसल में आप देखेंगे तो ये ऊपर है और ये विद इन सर्टन परसेंटेज है। तो अगर आप सो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्य है इस पर्टिकुलर स्क्रीनर बनाने का, कि आप जो जो चीज़ जैसे चार्ट में देखना चाहते हैं सेम चीज़, और चार्ट में देखना काफ़ी आपका स्लो प्रोसेस होता है क्योंकि आप स्टॉक बाय स्टॉक जाते हैं, जो भी आप चार्ट में देखना चाहते हैं कैसे मूवमेंट हो रहा है, कहाँ जा रहा है, वो सब चीज़ हम एक स्क्रीनर केस में बनाने की कोशिश किए कर रहे हैं, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ जो चार्ट में आप देखना चाहते हैं वो आप फिल्टर यहाँ लगा सकते हैं। एक Supertrend, दो Supertrend, तीन, जैसे इस केस में हमने दो Supertrend लगाया। आपके पास एक ऑप्शन और है कि एक चीज़ आप Supertrend आप डेली भी साथ लगा सकते हैं, वीकली भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है आपके पास कि डेली, वीकली, मंथली भी लगा सकते हैं यहाँ पे। जैसे यहाँ पे इस केस में आपका प्राइस Supertrend से ऊपर डेली में भी है, वीकली में भी है। अगर सपोज आपका ऐसा कोई सिनेरियो होता है तो वो भी कर सकते हैं। एक ऑप्शन और है, जैसे आपको चाहिए कि जैसे यहाँ पे है लिमिटेशन है यहाँ पे कि प्राइस आपका, जैसे आप अगर डेली टिक चल रहा है तो ये डेली डेली प्राइस और Supertrend का होगा। सपोज आपको मेजर क्रिस क्रॉस करना है तो एक ऑप्शन और है यहाँ पे, ओवरलेज में जा सकते हैं आप, ओवरलेज में जाइए आप और यहाँ पे Supertrend चूज़ करिए। Supertrend कई बार ऐसा होता है कि Supertrend को आपको पैराबोलिक सार के साथ कंपेयर करना है या किसी और के साथ कंपेयर करना है, तो वैसे भी कंपेयर कर सकते हैं आप। तो Supertrend को अगर आपको चाहिए पैराबोलिक सार के ऊपर हो आ, तो यहाँ पे आप उसको कंपेयर कर सकते हैं, Supertrend above parabolic SAR. Sense बनता है कि नहीं आ, वो तो आप खुद जानते हैं, बट हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको दोनों चीज़ साथ साथ एक साथ बताने का। कभी कभी क्या होता है कि आपको चाहिए कि लेटेस्ट, जैसे आपको यहाँ पे आ, एक एक हमारे यूज़र का रिक्वायरमेंट आया था कि उनको चाहिए था कि latest Supertrend sorry weekly Supertrend पे डेली क्रॉसओवर चाहिए, राइट। वीकली Supertrend पे डेली क्रॉसओवर चाहिए। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे वीकली पे जाएंगे, weekly weekly latest Supertrend को आपको डेली पे क्रॉसओवर चाहिए, तो यहाँ पे जाएंगे आप, इधर क्लोज करिए, एडवांस ऑप्शन में जाइए और यहाँ पे Cross Above करिए, राइट, यहाँ पे Cross Above करिए। सो रिपीट कर रहा हूँ, आपका वीकली Supertrend में आपका डेली क्रॉसओवर और क्रॉस Below चाहिए आपको, तो उसके लिए ओवरलेज में जाएंगे, एडवांस ऑप्शन, यहाँ Supertrend चूज करिए, लेटेस्ट क्लोज, क्लोज में यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे हम जाएंगे डेली टिक पे, डेली मार्केट आवर्स में, लाइव मार्केट में इसका क्लोज को क्रॉस कवर कर रहा है ये, राइट। तो यहाँ पे लेटेस्ट यहाँ पे जो जो टिक है वो स्क्रीनर वीकली टिक है और डेली पे ये क्लोज कर रहा है। तो ये रन करते हैं हम तो शायद ही मिलेगा भी कोई स्टॉक, बट ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है, बट ऐसा भी आप कर सकते हैं। एक चीज़ और है यहाँ पे अवेलेबल, जैसे कि आपको बताया था ATR और जैसे एक सेटिंग्स थी हमारी, यहाँ पे सेटिंग्स बताया था टेन और थ्री यहाँ पे, राइट, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स यहाँ पे टेन और थ्री है। सपोज आपको कोई और सेटिंग्स चाहिए तो यहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल है, वो आप यहाँ पे Supertrend पे जाइए, Supertrend पे कस्टमाइज़ करिए Indicator को, यहाँ पे टेन और थ्री को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हमने और ऑप्शन दिया है, आप इसको क्लोज पे भी कर सकते हैं, दूसरे इस पे भी कर सकते हैं। आपके पास यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है वो एवरेज टू रेंज होता है। सपोज हमारे हमने ऐसा कहीं कहीं रिसर्च देखा है कि कुछ लोग इसको अलग चीज़ पे भी देखते हैं, जैसे EMA पे भी देखते हैं। सपोज आपका वैसा कोई रिक्वायरमेंट है तो आप EMA पे भी कर सकते हैं और अलग अलग टिक पे कर सकते हैं। कुछ यूज़र्स होते हैं जो क्लोज की जगह हाई प्लस लो बाई टू करते हैं या O H L C by four भी करते हैं या फिर ट्रू रेंज पे भी करते हैं, तो वो सभी ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं, राइट। हमारी कोशिश, जितना हमारा नॉलेज था और जितनी हमारे पास रिक्वायरमेंट आई थी उसके हिसाब से हमने सारी चीज़ें यहाँ इनकॉर्पोरेट की है। यहाँ पे सब सारी चीज़, यहाँ पे सारे फीचर्स यूज़ करने के लिए बनाए। आपको लगता है कि कोई पर्टिकुलर फीचर यहाँ पे मिसिंग है Supertrend का, तो आप बता सकते हैं और हम उसको इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश करेंगे, राइट।
आप, आप हमें कैसे बता सकते हैं, यहाँ पे नीचे जाएंगे, यहाँ पे हमारे फ़ोन नंबर्स हैं, यहाँ पे आपके पास रिक्वेस्ट फॉर डेमो, अगर आपका इस पर्टिकुलर यूसेज पे आपको अगर कोई यूज़ करने के लिए हेल्प चाहिए इसमें या किसी और चीज़ में, तो आप रिक्वेस्ट फॉर डेमो कर सकते हैं। सपोज़ आपका कोई रिक्वायरमेंट है जो आपको आ, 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 हमें शेयर करना है, तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस फॉर्म पे डालिए, अपने रिक्वायरमेंट डालिए, अपना और अपना प्रेफर्ड टाइम बताइए कि किस समय आपको कॉल करना है। तो वो स्ट्रैटेजी हम हमारा जो भी एक्सपर्ट है वो स्ट्रैटेजी बना के रेडी रखेगा और उसके लिए प्रिपेयर होकर रहेगा, सो that आपका कम से कम समय इसमें आ, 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 लगे, राइट, आपका समय वेस्ट ना हो। नहीं तो कई बार क्या होता है, यूज़र आप काफ़ी सारे क्लाइंट्स कॉल करते हैं हमको और वो बताना चालू करते हैं, हो सकता है कि वो पर्टिकुलर जो सपोर्ट इंजीनियर है उसको उतने अच्छे से समझ नहीं आए, तो आप अगर लिख के देते हैं तो हम लोग ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर हो सकते हैं, राइट। और क्या है हमारे पास इसमें, सो Supertrend में लगभग जो हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। एक हर चीज़ का एक प्रोज और कॉन्स होता है, तो हमेशा ये कोशिश करिए कि किसी भी Indicator को अगर इंडिविजुअली यूज़ करते हैं तो सबसे पहले तो आपको बैक टेस्टिंग करना चाहिए। तो बैक टेस्टिंग के लिए यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है, यहाँ पे जाएंगे, जैसे Cross Above है Supertrend, आपको 10 दिन पहले कौन से स्टॉक्स Supertrend को क्रॉस किए थे अगर आपको चाहिए तो 10 दिन पहले अगर आप जाते हैं और उसका आज क्या सिचुएशन है वो अगर देखना है आपको यहाँ पे, तो दस, 10 दिन पहले यहाँ पे जाएंगे, Supertrend को क्रॉस हुआ था कौन सा, 10 दिन पहले क्या होता था, तेईस मई, तेईस मई को Supertrend को क्रॉस हुआ यहाँ पे, उसके बाद ऊपर गया और यहाँ पे बहुत मेजर वॉलेटिलिटी थी यहाँ पे, तो यहाँ पे तो बहुत सारे इंडिकेटर्स और बहुत सारे पैटर्न्स फेल होंगे। बट जनरली आप, आप आपको अगर इस पैटर्न की रिलायबिलिटी अच्छे से समझनी है तो इसका बैक टेस्ट यूज़ कर सकते हैं अच्छे से। बैक टेस्ट यूज़ करने से आपको कॉन्फिडेंस बेटर आएगा, नंबर वन। नंबर टू, उसको दूसरे इंडिकेटर्स के साथ यूज़ कर सकते हैं। अकेले एक Indicator कई बार आपको बहुत अच्छे एक्शंस नहीं देता, तो आप आरएसआई के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो कंफर्मेशन के लिए आप दूसरे कैंडलस्टिक पैटर्न्स के साथ यूज़ कर सकते हैं। जब क्रॉसओवर हो रहा है तो वो कितने, कौन से पैटर्न्स यूज़ हो रहे हैं, वॉल्यूम चेक कर सकते हैं कि उससे आपको उसका रियल ट्रेंड और मोमेंटम का पता चलता है, राइट। कुछ प्रोज और कॉन्स हैं इसके। पहल, आ, पहला है प्रोज इसका पहला हटा हुआ है, शायद लास्ट में आएगा। आइडेंटिफाई ट्रेंड और डायरेक्शन आपको पता चलता है। डायनेमिक सपोर्ट और रेजिस्टेंस, जैसे कि बताया मैं आपको कि आ, ये वाले सिचुएशन में आ, आप अगर इसको लेटेस्ट टेक पे जाते हैं इसको, ताकि Supertrend इसका टेकिंग सपोर्ट, राइट, आप इसको रन करते हैं तो यहाँ पे वो स्टॉक्स आते हैं जो डायनामिकली सपोर्ट ले रहे हैं यहाँ पे, या रेजिस्टेंस पे आ, आ, नीचे एक रिट्रेस कर रहा है, right. Dynamic support and resistance stop loss के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये जो लाइन है आपकी, ये स्टॉप लॉस की लाइन भी वर्क करती है। जब भी ये लाइन क्रॉस होती है तो आपको रिवर्स करनी है पोजीशन अपनी।
आ, ये आ, आ, बहुत फास्ट है, वॉलेटिलिटी के साथ चलता है, एटीआर यूज़ करता है, इसलिए उसके रिजल्ट्स अच्छे आते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये मूविंग एवरेज से ज़्यादा सुपीरियर है। आप देखेंगे मूविंग एवरेज में कई बार बहुत ज़्यादा क्रिस क्रॉस होता रहता है, राइट, तो आपको बहुत सारे फॉल्स सिग्नल मिलते हैं। उसके कंपैरिजन में Supertrend में आपको जो विप्सॉ होता है, जो ऊपर नीचे फेक ब्रेकआउट ब्रेकडाउन होता है, वो काफ़ी कम होता है। तो उस उस दृष्टि से Supertrend थोड़ा ज़्यादा अच्छा है। और वापस पहला वाला जो पॉइंट है वो आ गया यहाँ पे। सिंपल सिंपल है, आप देखेंगे बहुत सिंपल से दिखता है, दो लाइन है, फ्लैट लाइन है, तो और इजी हो जाता है। जैसे मूविंग एवरेज है और कुछ और चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पे पैराबोलिक सार प्लॉट करने में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगता है पैराबोलिक सार, सो उसको उस उसकी जगह ये काफ़ी सिंपल लगता है, सिंप्लिसिटी के साथ यूज़ कर सकते हैं। इसके कॉन्स, कभी कभी फेक ब्रेकआउट होता है, ब्रेकडाउन होता है, साइडवेज मार्केट जैसे अभी हमारा दिखा, एक दिन मार्केट एकदम ऊपर गया, एक दिन मार्केट नीचे आया, तो काफ़ी सारे फेक ब्रेकआउट ब्रेकडाउन है। और ये लैगिंग इंडिकेटर है, राइट। तो जैसे प्राइस एक्शन है, ये जैसे 10 दिन के पीरियड में एटीआर यूज़ कर रहे हैं, तो इसका जो आज का मूवमेंट है ये पिछले 10 दिन के मूवमेंट से भी इन्फ्लुएंस्ड होता है, इसलिए लैगिंग इंडिकेटर बोलते हैं। Unlike price action, price action में आपका जो भी लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट चल रहा है आज की डेट का वही मिलता है आपको, तो ये लैगिंग इंडिकेटर है, राइट। इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। सो, जो Supertrend के बारे में आज का हमारा सेशन था, प्राइम फोकस हमारा था कि आपको जो जो एस्पेक्ट्स हैं, जो जिस टाइप से आप स्क्रीनिंग कर सकते हैं, चाहे बैक टेस्टिंग, चाहे सपोर्ट ले सकते हैं, बाई और सेल सिग्नल ले सकते हैं, वो सारी चीज़ हमने अच्छे से कवर की है। आ, हमें उम्मीद है कि ये सेशन जैसे आपका आपने जैसे पुराने सेशंस के बारे में फीडबैक दिया था अच्छा लगा, उम्मीद करते हैं ये भी सेशन आपको अच्छा लगेगा। यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, कमेंट्स डालिए। अगर हमारा कोई पॉइंट्स है जो आपको लगता है कि बहुत ही एलिमेंट्री है या बहुत ज़्यादा एडवांस है, कहीं और आपको ज़्यादा डिटेल्स में समझना है तो आप लिख सकते हैं। हम आपका हर फीडबैक के बेसिस पे हम इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, इसमें भी डेफिनेटली इम्प्रूव करेंगे। तो आपका फीडबैक हमारे लिए रियली बहुत इंपॉर्टेंट होता है और साथ साथ हमें पता चलता है कि आ, आ, हमारा जो आ, जो मेहनत है वो रियली काम आ रही है और हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, राइट। तो तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, टाटा बाय बाय, और बहुत जल्दी मिलेंगे आपके साथ एक और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ इस वीकेंड।